हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल JavaInhand में और आज के हमारे इस PL/SQL tutorial video में आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं Variable डिक्लेरेशन के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जिन भी लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपना जो अपने जो वैल्यूएबल फीडबैक है वो हमें आप कमेंट सेक्शन के थ्रू आप बता सकते हैं। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस है वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। सो आपका ना ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हुए बढ़ते हैं आगे इस वीडियो के अंदर। सो मैंने इसके अंदर Variable डिक्लेरेशन के अंदर हमने कुछ चार पॉइंट्स हम इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। What is variable, syntax of variable, example of variable and variables declaration rule. Okay, so ये चार पॉइंट्स होने वाले हैं जिसके ऊपर आज का हमारा डिस्कशन रहेगा। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम वेरिएबल्स के बारे में। सो, वेरिएबल्स क्या होते हैं? Variables is a just a simple name block of the memory. क्या होता है हमारा एक मेमोरी के अंदर एक ब्लॉक के नेम को हम क्या कहते हैं? वेरिएबल। या आप ये भी बोल सकते हो कि variable is the name of the storage location in the memory. Okay, आप इसको इस डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हैं। इस डायग्राम के थ्रू भी आप इसको समझ सकते हैं कि ये हमारी एक मेमोरी हो गई, ठीक है, जो आउटर लेयर है हमारी ये मेमोरी हो गई। और ये हमारा क्या हो गया, एक हमारी एक वैल्यू हमने स्टोर करी और इसका हमने नाम दे दिया ये। और इसको हम एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं कि जैसे कि हमारा जो भी लैपटॉप होता है उसके अंदर हमारे डिफरेंट डिफरेंट ड्राइव्स होती हैं, ठीक है। हर एक ड्राइव के अंदर हमारे मल्टीपल डेटा स्टोर होता है। हर एक जो भी ड्राइव्स होती है उसका भी एक स्पेसिफिक नाम होता है, ठीक है। सो हम हम जो वो नाम है, जो ड्राइव्स के नेम है, उसको हम क्या बोल रहे हैं, हम वेरिएबल बोल रहे हैं। उसके जो नेम है, ठीक है, लोकेशन का नेम है वो पर्टिकुलर, ठीक है, उसको हम क्या बोल रहे हैं, वेरिएबल बोल रहे हैं। सेम सेम क्या PL/SQL में हमारा ये फॉलो हो रहा है, ठीक है। सो वेरिएबल आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं आगे इसके Syntax के बारे में, ठीक है। सो अपने ओरेकल के डॉक्यूमेंट में आपको ये Syntax मिल जाएगा, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। आप इसको भी याद कर सकते हैं, ठीक है। Variable name, then curly braces, constant, data type.
Curly braces not null close and curly braces start default value और initial value ठीक है। सो, जो भी हमारे कर्ली ब्रेसेस के अंदर हमारे जो भी कीवर्ड्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे अपने सेकंड Video में, ठीक है, Variable के सेकंड पार्ट के अंदर। अभी के लिए आप बस इसको याद कर सकते हैं कि आपको जब भी आप Syntax डिफाइन करते हो तो आपको क्या लिखना है, variable name and data type, ये आपका रिक्वायर्ड है, ठीक है। इसके बिना आप Variable को declare नहीं कर सकते, आपको ये दोनों चीजें नेसेसरी हैं, ठीक है, variable name and data type, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है, variable name and data type. अब हम बढ़ते हैं इसके एग्जाम्पल की तरफ, ठीक है। तो एग्जाम्पल को डिस्कस करने से पहले I hope आप सबको Anonymous Block के बारे में पता हो। अगर आपको Anonymous Block के बारे में नहीं पता है तो आप हमारी प्रीवियस Video देख सकते हो, उसका Link मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा और आप आई बटन पे क्लिक करके भी उस Video को देख सकते हैं, ठीक है। ताकि पर्पस क्या है, अगर आप उस Video को देख लेते हैं तो इस एग्जाम इस एग्जाम्पल को आप इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपने उस Video को नहीं देखा है तो भी मैं इस एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूंगा Anonymous Block प्लस Variables के बारे में, Anonymous Block और Variables के बारे में, ठीक है। सो आप देख सकते हो Anonymous Block में हमारे तीन कीवर्ड्स यूज होते हैं, declare, begin और end, ठीक है। declare हमारा ऑप्शनल होता है और begin और end इसके अंदर जो भी हम कोड लिखते हैं वो क्या होता है, वो हमारा रिक्वायर्ड होता है, begin और end। इसके अंदर हमारी एक स्टेटमेंट होनी चाहिए, अगर आप कोई भी स्टेटमेंट नहीं लिखते हो तो आपको एरर शो होगा, ठीक है। declare आपका ऑप्शनल होता है, इस पार्ट को आप छोड़ भी सकते हो, बट जब हम बात करते हैं Variables की तो Variables हमारे कहाँ पे declare होते हैं, डिक्लेरेशन सेक्शन। इसको हम क्या बोलते हैं, डिक्लेरेशन सेक्शन बोलते हैं, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, एग्जीक्यूशन सेक्शन, जहां पर आप एग्जीक्यूट करते हो, यहाँ पे आप declare करते हो, ठीक है। सो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या है, v underscore name, ये हमारा क्या हो गया, एक Variable का नेम हो गया। Then varchar two, varchar two हमारा क्या होगा, data type. Data type आप किस तरीके का data type, आप किस तरीके का डेटा आप इस Variable के अंदर स्टोर करना चाहते हो और कितना स्टोर करना चाहते हो, उसकी लेंथ क्या होगी, यानी कितनी वैल्यू आप स्टोर कर सकते हो, तो आपने यहाँ पे डिफाइन कर दिया हंड्रेड, ठीक है। सो ये हो गया आपका Variable का डिक्लेरेशन, ठीक है। अब इसके कुछ रूल्स होते हैं जो कि आपको फॉलो करने होते हैं। अगर आप उन रूल्स को फॉलो नहीं करोगे सो आपको कुछ एरर्स आप फेस कर सकते हो। जब भी आप Anonymous Block को आप चलाते हो या नेम्ड ब्लॉक को आप चलाते हो तो आप उन चीजों को, आप इन एरर्स को आप देख सकते हैं। तो इसीलिए आपको Variables को declare करने के लिए उनको रूल्स के बारे में पता होना चाहिए कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, ठीक है। सो ये हो गया हमारा वेरिएबल डिक्लेरेशन रूल्स, ठीक है। ये पांच पॉइंट्स है जो कि आपको याद रखने हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या है, variable name should not contain more than 128 character. तो जो आपका वेरिएबल का जो नेम है वो 128 कैरेक्टर से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। पहले ये जो कैरेक्टर था वो 30 था, अब ये बढ़ के 128 हो चुका है, जो कि 12.2.2 से हायर वर्जन में ये 128 करेक्टर है। उससे जो भी लोअर वर्जन है, 12 से जो भी लोअर वर्जन है उसके अंदर ये 30 करेक्टर है, ठीक है। आप उसका भी मैं डॉक्यूमेंट अटैच कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पे जाके इसके बारे में पढ़ सकते हो, ठीक है। सेकंड क्या है, variable name should not start with the numeric value. आप वेरिएबल को न्यूमेरिक वैल्यू के साथ स्टार्ट नहीं कर सकते, लाइक 1 2 10 13 20 ETC, ठीक है। अगर इस आ, के साथ आप स्टार्ट करते हो वेरिएबल के नेम 1 test 2 test 3 test 10 test, इस तरीके से आप वेरिएबल को लिखते हो तो आप जब भी अपने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करवाओगे तो आपको एरर शो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका क्या आता है, point C, variable name should not contain some special character like, ठीक है। सम स्पेशल करेक्टर मतलब कुछ स्पेशल करेक्टर का आप वेरिएबल के अंदर यूज कर सकते हो, बट सारे ही स्पेशल करेक्टर का आप यूज नहीं कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है डॉट एट द रेट, ठीक है, परसेंटेज, एम परसेंट, स्टार, इस तरीके के जो स्पेशल करेक्टर है इनका अगर आप यूज करते हो वेरिएबल के साथ तो आपको एरर देखनी पड़ सकती है, ठीक है। देन पॉइंट फोर क्या है, variable name should not contain space in between, ठीक है। इन बिटवीन मतलब आप जब भी वेरिएबल का नाम देते हो अगर तो उसके बीच में आप स्पेस ना करें, ठीक है, ये आपको याद रखना है। पॉइंट फाइव क्या है, can not use Oracle reserved keyword. Oracle के जो रिजर्व कीवर्ड है आप उसका यूज ना करो वेरिएबल नेम को declare करने के लिए, जैसे सिलेक्ट, वेर के टू, ठीक है, इस तरीके के जो कीवर्ड है आप उसको यूज नहीं कर सकते, अदरवाइज आपको क्या एरर शो होगी, ठीक है। सो ये हो गया हमारा थ्योरेटिकल पार्ट जो कि आपको समझ में आ गया होगा आई होप, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने प्रैक्टिकल पार्ट की तरफ।
अपना एसक्यूएल डेवलपर और अपनी स्कीमा से हम कर चुके हैं कनेक्ट। सो सबसे पहले मैं आपको Syntax बताता हूँ, ठीक है। Syntax क्या होता है हमारा? Syntax जैसे कि मैंने आपको बताया था, रिक्वायर्ड क्या हमारा वेरिएबल नेम और डेटा टाइप, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है कि हमें दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, जो बाकी कीवर्ड्स है वो हमारे क्या है, ऑप्शनल है। आपको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, वेरिएबल नेम आपको डिफाइन करना है और डेटा टाइप डिफाइन करना है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने एग्जाम्पल की तरफ जो कि हमने थ्योरेटिकल पार्ट में हमने देखा था। सो ये हो गया हमारा Anonymous Block, ठीक है।
इसके अंदर हमने सबसे पहले क्या लिखा, Syntax की तरह। Syntax को आप ध्यान दो, variable name, variable name को हमने डिफाइन करा है वी अंडरस्कोर नेम, ठीक है। आप इसको वी अंडरस्कोर नेम की जगह डायरेक्ट नेम भी कर सकते हो, ठीक है, बट हम यहाँ पे अभी क्या करेंगे, वी अंडरस्कोर नेम, ठीक है। यहाँ पे हमने data type दिया और उसकी लेंथ दी, देन सेमी कॉलन। उसके बाद हमारा क्या हो गया, एग्जीक्यूशन स्टेटमेंट स्टार्ट हो गया। Begin और end के अंदर हम जो भी चीज़ें लिखते हैं वो क्या होता है, हमारा एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट होता है, ठीक है। इसके अंदर हमने क्या यूज़ किया, dbms underscore output. ये हमारा क्या स्टेटमेंट होती है, इसको हम करते हैं प्रिंट के लिए यूज़, ठीक है। जो भी हमारा Variable के अंदर जो भी वैल्यू असाइन होगी उसको हम क्या करते हैं, इसके हम यहाँ पे इस स्टेटमेंट के थ्रू आपको याद कर लेना है। इस स्टेटमेंट इस स्टेटमेंट के थ्रू हम क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं। तो हम इस एग्जाम्पल को अब चला के देखते हैं, ठीक है। इसको आपको करना है सिलेक्ट, ठीक है, और आप इसको शॉर्टकट की भी हो सकता है कंट्रोल एंटर आपको करना है। आपको यहाँ पे शो हो जाएगा PL SQL procedure successfully complete. अगर आपको एक भी कंपाइलेशन एरर अगर आप फेस नहीं करते हो तो आपका क्या शो होगा message, PL SQL procedure successfully complete, ठीक है। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि हमें कोई आउटपुट तो शो हुआ नहीं है। आउटपुट इसलिए शो नहीं हुआ, इसके दो रीज़न है। पहला रीज़न आपका क्या है कि मैंने Variable के अंदर कोई वैल्यू असाइन नहीं करी, और सेकंड अगर मैंने इसकी वैल्यू असाइन कर दी होती तो क्या होता। सो मैं क्या कर लेता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ, Variable को यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, और ये हो गया हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर। इसके अंदर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Javainhand tutorial, ठीक है, और इसको मैं बंद कर देता हूँ इस स्टेटमेंट को। अब अगर मैं इसको चलाता हूँ इस अपने पूरे प्रोग्राम को, ठीक है, तब भी हमारे क्या आता है, PL SQL procedure successfully completed. But जो मेरा आउटपुट था वो आउटपुट तो डिस्प्ले हुआ ही नहीं, जो मैंने इस Variable के अंदर स्टोर किया हुआ है वो कैसे होगा। तो उसको लिए आपको एक स्टेटमेंट यहाँ पर लिखना है, सेट सर्वर आउटपुट ऑन, ठीक है। इसको आपको लिखना है, इसको आप सिलेक्ट करोगे और आपको यहाँ से ये रन कर देना है। ये जो ग्रीन बटन है इस पर आप क्लिक करोगे तो आपकी जो स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। इसके बाद क्या करते हैं, ये हमारा एक सेशन के लिए चल गया है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपने कोड को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम रन करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे कि आपको जो जो भी आपने Variable के अंदर वैल्यू स्टोर करी थी वो आपको यहाँ पे शो हो जाती है, ठीक है। सो आई होप आपको ये पहला जो एग्जाम्पल है वो आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं, आपको इस एग्जाम्पल के थ्रू आपने क्या समझा, Syntax, Variable का Syntax, और आपको declare कहाँ करना है, ठीक है। आप यहाँ पे declare नहीं कर सकते इसको, एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट में आपको declare नहीं करना है इसको अगर, ठीक है।
इसको अगर मैं कमेंट करता हूँ और एग्जीक्यूट स्टेटमेंट में करता हूँ तो ये मेरे को यहाँ पे क्या दे देगा, एरर दे देगा, ठीक है। इसको अगर आप चलाओगे तो ये क्या दे देगा, एरर दे देगा, ठीक है। इस तरीके से आपको क्या बताएगा, ये कंपाइलेशन एरर आ गया, ठीक। तो कंपाइल ही नहीं हुआ आपका प्रोग्राम, तो उससे पहले एग्जीक्यूट एरर एग्जीक्यूट हो गया। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको जो भी आपका वेरिएबल डिक्लेरेशन है वो आपका declare और begin इन दोनों के बीच में ही होगा, ठीक है। Begin के अंदर नहीं होगा, डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर ही सारा जो भी आपके Variable डिक्लेरेशन आपका इसी पार्ट के अंदर होगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने रूल्स की तरफ। जो हमने रूल्स सीखे थे उसको अब हमें करना है फॉलो। अगर हम उन रूल्स को फॉलो नहीं करते तो हमें क्या-क्या इश्यूज फेस करने पड़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं एग्जाम्पल, पहले रूल फर्स्ट और एग्जाम्पल हमारा क्या है सेकंड इस वीडियो का, ठीक है। तो variable can not be 128 character, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पे इतना बड़ा ये वेरिएबल का नाम डिफाइन करा है। वैसे तो कोई करता नहीं है, फिर भी मैंने एक चेक करने के लिए कि हमारा ये रूल है जो वो वैलिड है या नहीं है, ठीक है। उस रूल को हमने चेक करने के लिए मैंने इतना बड़ा जो ये नाम जो मैंने डिफाइन किया है इसको हमने लिया है, इसको मैं यूज़ करूँ। अब अगर मैं इस स्टेटमेंट को, इस Anonymous Block को मैं अगर रन करता हूँ, ठीक है, अगर आप यहाँ पे कर्सर करते हो, यहाँ पे रन करते हो, इस पर क्लिक करके, तो ये आपको क्या देगा, आइडेंटिफायर, ठीक है, वेरिएबल का नेम टू लॉन्ग, ठीक है। इसने आपको बता दिया कि आपका जो ये आइडेंटिफायर है ये काफ़ी बड़ा है, जो कि जिसकी वजह से आपको ये इशू फेस हो रहा है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको जो विद इन जो भी करेक्टर डिफाइन है, ठीक है, वो भी वर्जन के बेस पे। अभी मैं ये क्या कौन सा वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ नाइन्टी सी, तो उसके अंदर ये वन ट्वेंटी एट है। अगर आप इलेवन जी पे काम कर रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे आपका थर्टी करेक्टर ही होगा। अगर थर्टी करेक्टर से ऊपर आप वेरिएबल की लेंथ को ले जाते हो तो वहाँ पे आपको एरर शो हो जाएगा, ठीक है। करेक्टर को थर्टी करेक्टर से ऊपर जाते हो तो आपको एरर शो हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको एग्जाम्पल I hope समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं रूल नंबर सेकंड पे, ठीक है। रूल नंबर सेकंड मैंने आपको क्या बताया था कि variable name should not start with the numeric values, ठीक है। न्यूमेरिक वैल्यूज के साथ आप वेरिएबल के नेम को स्टार्ट नहीं कर सकते। जैसे मैंने यहाँ पे लिया वन और इसको मैं प्रिंट करवा रहा हूँ। अगर मैं इस प्रोग्राम को रन कर रहा हूँ, अभी मैंने इसके अंदर वैल्यू कोई असाइन नहीं करी, बस हम इस रूल को देख रहे हैं, ठीक है। तो इसको जब भी मैं इसको रन करूंगा तो क्या देगा, ये एरर दे देगा, encounter the symbol one when expecting one of the following, ठीक है।
तो इस तरीके की आपको एरर देखने को मिलेगी कि आपको रूल आपको फॉलो करने पड़ेंगे जो कि declare किए गए हैं ओरेकल की तरफ से, ठीक है, कि इस तरीके से आप Variable declare ना करें, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एग्जाम्पल नंबर थ्री, रूल नंबर टू। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। ये हमारा एग्जाम्पल क्या है, variable name should not contain some special character, ठीक है। अब इस सम स्पेशल करेक्टर कहने का मतलब क्या है, ठीक है, तो यहाँ से मैं वन को हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे क्या लेता हूँ, मैं यहाँ पे लेता हूँ ये वाला, ठीक है, और इसको मैं यहाँ पे यूज़ कर देता हूँ। ये मैंने Variable करा, ये सिलेक्ट करा और एंटर करा, एरर आ गया ना, ठीक है, एनकाउंटर द सिंपल, ठीक है, स्पेशल करेक्टर का एरर आ गया। और मैंने क्या आपको बताया था, आप स्टार, यहाँ पे अगर आप स्टार डालोगे, ठीक है, स्टार के साथ अगर Variable नेम डिफाइन करते हो तो ये भी आपका एरर शो होगा, ठीक है। कुछ आप Variable का आप यूज कर सकते हो, जैसे कि डॉलर, ठीक है, डॉलर, इसको अगर मैं चलाता हूँ तो ये मेरा क्या आ जाएगा, PL SQL procedure successfully completed, क्योंकि कुछ स्पेशल करेक्टर आप यूज कर सकते हो Variable के अंदर, ठीक है। तो आपको ये रूल समझ में आ गया होगा। हम बढ़ते हैं अपने रूल नंबर फोर की तरफ। Variable name should not contain space in between, ठीक है। जब भी आप Variable क्रिएट करो आप हमेशा ध्यान रखो कि स्पेस ना हो। जैसे कि ये मैंने यहाँ पे, अगर ये मेरा स्पेस नहीं होता तो ये मेरा Variable वैलिड होता। अगर मैं इसको चलाता तो क्या मेरा मैसेज आ जाता PL SQL procedure successfully complete. In case अगर मैं भूल जाता हूँ या मैं इस तरीके से Variable क्रिएट करता हूँ तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये Variable आपने सही तरीके से क्रिएट नहीं करा तो वो हमें क्या बताता है, एनकाउंटर द सिंपल नेम, ठीक है, कुछ तो यहाँ पे आना था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखने को भी मिल जाएगा कि एसक्यूएल डेवलपर भी हमें बता रहा है कि कुछ इस स्टेटमेंट में एरर है, तो यहाँ पे ये इस तरीके से पिंक होके आ गया है, ठीक है। ये भी इस तरीके से भी एसक्यूएल डेवलपर हमें हेल्प करता है इन चीज़ों को बताने की, और अगर आप प्रोग्राम को भी रन करोगे तो वो भी आपको बता देता है, ठीक है। तो ये हो गया एग्जाम्पल नंबर फाइव और रूल नंबर फोर। अब हम बढ़ते हैं अपने लास्ट रूल की तरफ। Example number six, rule number five हमारा क्या है, can not have Oracle reserved word, ठीक है। आप जो ओरेकल रिजर्व वर्ड है ना उनको यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये आपको खासकर ध्यान रखना, उस नेम से आपको Variable declare नहीं करने हैं लाइक सिलेक्ट, तो ये हमारा क्या रिजर्व्ड है ओरेकल की तरफ से, तो आप इसको नहीं Variable बना सकते हो। अगर मैं इसको Variable बनाता हूँ और इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो ये मेरे को क्या करेगा, एरर दे देगा, ठीक है, और एनकाउंटर द सिंपल सिलेक्ट, ठीक है, वो तो फैच करने के लिए यूज होता है, तो आप इसको कैसे यूज कर सकते हो। अगर इसी सिलेक्ट के साथ अगर मैं जस्ट लाइक वी अंडरस्कोर कर देता तो ये चलता मेरा, ठीक है, क्योंकि ये अब मेरा सिलेक्ट ओरेकल का रिजर्व कीवर्ड नहीं है, ये मेरा कीवर्ड है, ठीक है। इसको अगर मैं यूज करता हूँ तो ये मैं सक्सेसफुली चलता, ठीक है। सो ये हो गया हमारी बात हो गई हमारी रूल्स की, जो मैंने आपको बताए थे उन सारे रूल्स और उनके जो एग्जाम्पल्स हैं उनसे रिलेटेड वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। अब एक चीज़ और है जो कि आपको याद रखनी है जब भी आप Variable declare करो, तो Variable जब भी आप declare करते हो ना, आप देखोगे कि मैंने यहाँ पे वी क्यों डिफाइन करा। जस्ट सपोज आप कोई भी कोड लिखते हो, ठीक है, और अगर कोई अदर डेवलपर उस कोड पे आके काम करता है ऑफिस के अंदर, ठीक है, सो उसको कैसे आइडेंटिफाई होगा कि कौन सा Variable है, ठीक है, कौन सा फंक्शन है, कौन सा प्रोसीजर है। तो हर एक Variable, हर एक फंक्शन, हर एक प्रोसीजर को आप क्या करोगे, आप एक प्रीफिक्स से आप आइडेंटिफाई करोगे कि वही ये Variable है, जैसे वी अंडरस्कोर, तो समझ में आ जाएगा ये Variable नेम है, ठीक है। अगर इसी तरीके से आपको अगर कोई प्रोसीजर बनाना है तो आप करते हो क्रिएट और रिप्लेस प्रोसीजर, और प्रोसीजर का अगर आप, आप आपको नाम लिखना है, ठीक है, तो आपको नाम किस तरीके से लिखोगे, पी अंडरस्कोर, इस तरीके से, ठीक है, तो ताकि यूजर को पता चल जाए कि ये प्रोसीजर है या एफ फंक्शन है तो एफ लगा दिया आपने, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हो। ये सारी चीज़ें हम आने वाली वीडियो में ये सब चीज़ों के बारे में देखेंगे, फंक्शन और प्रोसीजर के बारे में। सो, आज की हमारी वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक।